Punjab and Sind bank में अपना एक zero balance का सेविंग अकाउंट ओपन करने के लिए सबसे पहले आपको इस पेज पर आना होगा। इसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां पर क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पर आ जाएंगे। यहां पर आने के बाद देखेंगे तो यहां पर एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा open PSB digital account का, ठीक है। तो यहां पर ओपन नाउ का एक ऑप्शन है, आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो Punjab and Sind bank open an account, और यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा ओपन your account now, आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे कुछ आपको अपनी बेसिक डिटेल्स डालनी होंगी, जैसे कि सबसे पहले यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम डालेंगे, यहाँ पे अगर आपका कोई मिडल नेम है तो डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे अपना लास्ट नेम डालेंगे, यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डालना होगा। ध्यान ये दीजिएगा कि यहाँ पर आप वही मोबाइल नंबर डालिएगा जो कि आपके आधार कार्ड के साथ लिंक है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर अपना ईमेल आईडी डालेंगे, यहाँ पे टर्म एंड कंडीशंस को टिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू के ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, तो उस ओटीपी को आपको यहाँ पे डालना होगा। यहाँ पर आपके ईमेल आईडी पर भी ओटीपी जाएगा, तो ईमेल आईडी वाला ओटीपी आप यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे सबमिट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो केवाईसी वेरिफिकेशन के लिए आ जाएगा, तो यहाँ पे आपको अपने पैन कार्ड का नंबर डालना होगा, यहाँ पे अपने आधार कार्ड का नंबर डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे टर्म एंड कंडीशंस को यहाँ पे टिक करेंगे इन दोनों को। उसके बाद यहाँ पर आप वेरीफाई के ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे एक पॉपअप आएगा कि ओटीपी आपके जो आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक है उस पर चला गया, आप यहाँ पे क्लोज करेंगे। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर जो ओटीपी गया है उसको आप यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपका सारा डिटेल्स आ जाएगा, यहाँ पे आपके आधार कार्ड से ले लेगा, ठीक है। यहाँ पे कुछ डिटेल्स आपको भरना होगा, तो यहाँ पे सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स आपको देना होगा, तो यहाँ पे नीचे आएंगे और यहाँ पे आप मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करेंगे, यानी कि आप शादीशुदा हैं या अनमैरिड हैं, जो भी है यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कम्युनिटी आपको सेलेक्ट करना होगा, यानी कि आप किस कास्ट में आते हैं कैटेगरी में, तो यहाँ पे देख सकते हैं हिंदू, मुस्लिम या जो भी आते हैं यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे कैटेगरी आपको सेलेक्ट करना होगा, यानी कि आप एससी में है, एसटी में या ओबीसी में, जिसमें भी है यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको एडिशनल डिटेल्स डालने के लिए आएगा, तो सबसे पहले यहाँ पे अपने फादर का नाम डालेंगे, यहाँ पे मदर का नाम डालेंगे। उसके बाद ये कम्युनिकेशन एड्रेस के बारे में पूछ रहा है, तो जो आपका परमानेंट एड्रेस यानी जो आपके आधार कार्ड पर एड्रेस है वही अगर कम्युनिकेशन एड्रेस है तो यहाँ पे आप टिक करेंगे तो ऑटोमेटिक एड्रेस यहाँ पर आपका आ जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आपके आधार कार्ड पे कहीं और का एड्रेस है और अभी आप कहीं और रहते हैं दूसरे एड्रेस पे, तो अभी आप जहां पे रहते हैं वहां का एड्रेस आप यहाँ पे डालेंगे, ठीक है। तो हमारा यहाँ पे सेम है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको ऑक्यूपेशन सेलेक्ट करना होगा, यानी कि आप क्या काम करते हैं, आप स्टूडेंट है, टीचर है, ट्रेडर है, जो भी है यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पे इसको सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना एनुअल इनकम डालना होगा, यानी कि आपकी एनुअल इनकम कितना है, आप सालाना कितना कमाते हैं।
तो वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको आधार लिंकिंग सीडिंग डिक्लेरेशन यहाँ पे आ जा रहा है। यानी कि अगर गवर्नमेंट की तरफ से कभी कोई जैसे पैसा आता है या फिर गैस का या जैसे भी कोई पैसा आता है तो उसको अगर आप अपने इस अकाउंट में लेना चाहते हैं तो यहाँ पर आप मतलब टिक करेंगे, नहीं लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पे मतलब ऊपर वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। जैसे कि यहाँ पे I do not wish to receive the direct मतलब जो यहाँ पे बेनिफिट ट्रांसफर, मतलब हम नहीं चाहते हैं कि हमारे अकाउंट में वो पैसा आए, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि नहीं मेरे इसी अकाउंट में आए तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। अगर आप यहाँ पे नीचे वाले क्लिक करते हैं तो यहाँ पे अगर मान लीजिए आपका कोई दूसरा बैंक अकाउंट यहाँ पे आधार के साथ यहाँ पे लिंक है तो वहां से उसमें जो पैसा आता है उसमें नहीं आकर फिर इसमें आने लगेगा, ठीक है। तो हमको यहाँ पे नहीं चाहिए, हम यहाँ पे I do not wish पे क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको ब्रांच का डिटेल्स डालने के लिए आएगा। तो यहाँ पे आप पिन कोड डालकर भी यहाँ पे अपने ब्रांच को सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे स्टेट पे ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे अपना स्टेट का नाम सेलेक्ट करेंगे, जो भी आपके स्टेट का नाम है। उसके बाद यहाँ पे अपने सिटी का नाम सेलेक्ट करेंगे, जो भी आपके सिटी का नाम है यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लेंगे। चलिए हम यहाँ पे कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे ब्रांच वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ब्रांच आ जाएगा, ठीक है। और नीचे यहाँ पे आपके ब्रांच का पूरा एड्रेस भी आ जाएगा। अब यहाँ पर आप नेक्स्ट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको नॉमिनी डिटेल्स डालने के लिए आएगा, यानी कि आप जिसको नॉमिनी बनाना चाहते हैं उसका डिटेल्स यहाँ पे डालेंगे। अगर आप नॉमिनी नहीं बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे I do not want इस वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे नॉमिनी नहीं किसी को बनाएंगे, ठीक है। लेकिन अगर नॉमिनी बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे अनटिक करिएगा, यहाँ पे नॉमिनी का सबसे पहले नाम डालिएगा। उसके बाद रिलेशनशिप यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा कि जिसको नॉमिनी बना रहे हैं वो आपके क्या लगते हैं, ठीक है, वाइफ है, हस्बैंड है या जो भी है, यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो कम्युनिकेशन एड्रेस डालने के लिए आएगा। तो यहाँ पे जो आपका एड्रेस है, अगर सेम यहाँ पे इसका नॉमिनी का भी एड्रेस है तो यहाँ पे टिक कर देंगे, अगर अलग है तो यहाँ पर आप मतलब उसको डालेंगे, ठीक है। यहाँ पे आप डेट ऑफ बर्थ डाल देंगे नॉमिनी का, यहाँ पे कैलेंडर के आइकन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से उसका डेट ऑफ बर्थ भी डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको यूपीआई आईडी क्रिएट करने के लिए आएगा, अपना यूपीआई आईडी बनाने के लिए आएगा। तो यहाँ पर आप अपना नाम डालेंगे, ठीक है, जो भी आपका नाम यहाँ पे डालेंगे और यहाँ पर अपना एक यूपीआई आईडी यहाँ पे क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे अगर आपका यूपीआई आईडी अवेलेबल होगा तो यहाँ पे बता देगा, जैसे कि हम यहाँ पे चलिए हम अपना डाल लेते हैं और चेक अवेलेबिलिटी इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ बता रहा है कि ये ऑलरेडी है, ठीक है, ऐसा एरर आ सकता है, मतलब ये जो यूपीआई आईडी है ये ऑलरेडी बना हुआ है, कोई दूसरा डालिए। तो आप यहाँ पे क्लोज पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप मतलब अपना यूपीआई आईडी यहाँ पे बनाएंगे, ठीक है। चलिए हम दूसरा कोई यहाँ पे बना लेते हैं, फिर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो हमारा यूपीआई आईडी है यहाँ पे ऊपर अवेलेबल आ चुका है। यहाँ पे ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पे अवेलेबल आ गया है, ठीक है। तो अब आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ आप यहाँ के नेक्स्ट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट के ऑप्शंस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको अकाउंट टाइप यहाँ पे आ जाएगा, आप कौन सा अकाउंट ओपन करना चाहते हैं। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं दो तरह के अकाउंट है, एक है यहाँ पे पीएसबी डिजिटल सेविंग अकाउंट, इसमें आप देख सकते हैं कि फ्री इंटरनेट अकाउंट ओपनिंग यहाँ पे दिया गया है। इसमें आपको इंस्टेंट वर्चुअल डेबिट कार्ड भी मिल जाएगा, नो मिनिमम बैलेंस, यानी ये zero balance का अकाउंट है, इसमें आपको कोई भी बैलेंस मेंटेन करके रखने की जरूरत नहीं है, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपका डिपॉजिट पे यहाँ पे इंटरेस्ट भी आपको मिलेगा, फंड ट्रांसफर यहाँ पे आपको मिलेगा, जैसे N E F T, I M P S, U P I, ये सब फैसिलिटी आपको इसमें मिलता है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको और भी इसका जो डिटेल्स यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे देख सकते हैं। उसी तरह से इसका दूसरा अकाउंट है, इसमें भी आप देख सकते हैं, इसमें आपको तो मतलब दस हजार रुपये पर मंथ यहाँ पे मेंटेन करके इस अकाउंट में रखना पड़ेगा, ठीक है। इसमें भी आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड मिलता है प्लेटिनम का, और यहाँ पे इसमें भी सेम वही सर्विस है, बस ये है कि इसमें दस हज़ार रुपये आपको हर महीने मेंटेन करना पड़ेगा। तो हम इसी को zero balance वाले अकाउंट को ओपन करेंगे तो ये जो पीएसबी डिजिटल अकाउंट हम इसी को करेंगे, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे नीचे आएंगे तो यहाँ पे एक कंसेंट देना होगा, आप यहाँ पे जो टर्म एंड कंडीशंस हैं इनको टिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो टर्म एंड कंडीशंस आएगा, यहाँ पे टिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे I agree के ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। I agree के ऑप्शंस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो भी आपने डिटेल्स भरा है सारा डिटेल्स आपका यहाँ पे शो करेगा। अब आप बस यहाँ पे टिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे कंफर्म करेंगे। कंफर्म करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो कंग्रेचुलेशंस कर कर आ जाएगा, और यहाँ पे देखेंगे तो योर अकाउंट इज ओपन, ठीक है। यहाँ पे लिमिटेड केवाईसी के साथ आपका अकाउंट यहाँ पर ओपन हो गया है, जिसमें कि यहाँ पर एक लाख तक यहाँ पे आप ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं। और यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे जो कंप्लीट वीडियो केवाईसी ये अभी कमिंग सून है, ठीक है। मतलब अभी आप यहाँ पे वीडियो केवाईसी अपनी नहीं कर सकते हैं, लेकिन अकाउंट का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो यहाँ पे जो भी इनकी ब्रांच है वहाँ पे जाकर एक बार आप अपना केवाईसी वहां से भी कंप्लीट करा सकते हैं। या हो सकता है कि यहाँ पे अगर मान लीजिए इसका वीडियो केवाईसी का ऑप्शन यहाँ पे अभी कमिंग सून दे रहा है, जैसे यहाँ पे वीडियो केवाईसी का ऑप्शन आता है तो इस पर मैं एक वीडियो भी बना दूंगा और आपको बता दूंगा कि आप वीडियो केवाईसी किस तरह से करेंगे। यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपका कस्टमर आईडी, यहाँ पे अकाउंट नंबर आपका आ जाएगा, यहाँ पे आपके ब्रांच का नाम आ जाएगा, यहाँ पे यूपीआई आईडी, सारा डिटेल्स यहाँ पर आ जाएगा। तो इस तरह से आप यहाँ पर punjab and sind bank में अकाउंट ओपन अपना कर सकते हैं। सो I hope कि आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा, लेकिन अगर आपके मन में कोई कंफ्यूजन हो या अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो आप हमसे वीडियो के नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।